अस्सलाम वालेकुम, क्लास सिक्स। आज हम पढ़ेंगे यूनिट नंबर थ्री की एक्सरसाइज नंबर 3.1 का question number five. Question number five क्या हमारे पास? List all numbers less than hundred which are multiples of five and ten. आपने हंड्रेड से छोटे फाइव और टेन के तमाम मल्टीपल्स लिखने हैं। मल्टीपल्स के बारे में मैं आपको पहले मैंने बताया था कि मल्टीपल्स क्या होते हैं, जो कि गिवन नंबर पे कम्प्लीटली डिवाइड हो जाते हैं, वो उस नंबर के मल्टीपल्स होते हैं। अब मल्टीपल्स ऑफ फाइव, हमने फाइव के मल्टीपल्स लिखने हैं, लेकिन हंड्रेड से लेस जो हैं वो नंबर्स लिखने हैं। सबसे पहले हम फाइव के मल्टीपल्स में फाइव, फिर ten, fifteen, twenty, twenty five, thirty, thirty five, फिर हमने थर्टी फाइव की बात क्या लिखा, फोर्टी, क्योंकि मैंने आपको पहले बताया था कि फाइव पे सिर्फ वही नंबर डिवाइड होते हैं जिनके लास्ट पे ज़ीरो या फिर फाइव डिजिट आता हो। तो ऐसे तमाम नंबर जिनके लास्ट पे ज़ीरो या फिर फाइव आता हो वो फाइव पे डिवाइड होते हैं। इनके अलावा और कोई भी नंबर फाइव पे कम्प्लीटली डिवाइड नहीं होता। तो यहाँ पे फिर हमने फोर्टी के बाद कौन सा लिखा, forty five, fifty, fifty five, sixty, sixty five, seventy, seventy five, eighty, eighty five, ninety, और फिर हमने इसके बाद कौन सा नंबर लिख लिया, नाइन्टी फाइव। हंड्रेड इसके बाद आता है, हंड्रेड हमने नहीं लिखना क्योंकि हमें बुक में ये क्वेश्चन है कि लेस देन हंड्रेड, हंड्रेड से छोटे जो तमाम फाइव के मल्टीपल्स हैं हमने वो लिखने थे। तो हमने यहाँ तक इसको लिख लिया और ये हमारे हंड्रेड से छोटे फाइव के सारे मल्टीपल्स आ गए। नेक्स्ट है हमारे पास टेन। अब हमने टेन के भी तमाम मल्टीपल्स लिखने हैं जो कि हंड्रेड से छोटे हों, लेस देन हंड्रेड हों। सबसे पहले ten, twenty, thirty, forty, fifty, sixty, फिर सेवेंटी, एटी और नाइन्टी। ये हमने तमाम टेन के मल्टीपल्स लिख लिए। ये सारे वो नंबर्स हैं जो टेन पे कम्प्लीटली डिवाइड हो जाते हैं। जिनके एंड पे ज़ीरो, एक ज़ीरो, दो ज़ीरो, तीन ज़ीरो, जितने भी ज़ीरोज़ आते हों, जिनके एंड पे ज़ीरो आता हो वो नंबर टेन पे डिवाइड हो जाता है, कम्प्लीटली डिवाइड हो जाता है, वो नंबर टेन का मल्टीपल होता है। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है, write all composite numbers less than twenty. Twenty से छोटे सारे कंपोजिट नंबर्स लिखने हैं।
कंपोजिट नंबर्स कौन से नंबर्स होते हैं? जिनके टू से ज़्यादा फैक्टर्स होते हैं, जो अपने आप और वन के अलावा दूसरे नंबर्स पे भी डिवाइड होते हैं। इजीली आप इसको यूँ समझ लें कि जिनके टू से ज़्यादा फैक्टर्स बनते हैं या जो अपने आप और वन पे डिवाइड होने के अलावा किसी और नंबर पे भी डिवाइड होते हों तो वो होते हैं कंपोजिट नंबर्स। इसमें हम लिखेंगे फोर। अब टू जो है वो इवन नंबर तो है, कंपोजिट नंबर नहीं है, वरना जितने भी इवन नंबर हैं वो सारे ही कंपोजिट नंबर्स हैं। लेकिन टू एक इवन है, इवन नंबर है और टू एक इवन प्राइम नंबर है, क्योंकि टू भी सिर्फ वन पे और ख़ुद पे डिवाइड होता है, अपने और वन के अलावा वो किसी और नंबर पे डिवाइड नहीं होता। इसलिए हम कहेंगे कि टू एक इवन प्राइम नंबर है और सिर्फ टू ही एक इवन प्राइम नंबर है, उसके अलावा कोई भी इवन नंबर प्राइम नंबर नहीं है। जितने भी इवन नंबर्स हैं वो कंपोजिट नंबर्स हैं। तो यहाँ हमने ट्वेंटी से छोटे कंपोजिट नंबर्स लिखने हैं। तो आपने सारे वो नंबर्स लिख देने हैं जिनके फैक्टर्स टू से ज़्यादा बनते हैं। फोर, सिक्स, अब फाइव है दरमियान में, थ्री है, लेकिन वो सिर्फ खुद पे ही डिवाइड होते हैं या फिर वन पे डिवाइड होते हैं, तो वो कौन से नंबर्स हैं? वो प्राइम नंबर्स हैं। फोर, सिक्स, एट, नाइन, ये सारे हमारे कंपोजिट्स नंबर हैं। अब जो नाइन है ये एक प्राइम नंबर है, लेकिन ये कंपोजिट नंबर भी है, क्योंकि ये सिर्फ वन और ख़ुद पे डिवाइड नहीं होता, बल्कि ये साथ में थ्री पे भी डिवाइड होता है। इसके फैक्टर्स दो से ज़्यादा बनते हैं। तो नेक्स्ट हमारे पास आ गया टेन, फिर ट्वेल्व, फोर्टीन, फिफ्टीन, सिक्सटीन, एटीन, आगे ट्वेंटी भी आता है, लेकिन उन्होंने हमें बोला हुआ है क्वेश्चन में कि लेस देन ट्वेंटी, ट्वेंटी से छोटे सारे हमने कंपोजिट नंबर्स लिखने थे, वो हमने इस फॉर्म में लिख लिए। दरमियान में कॉमा लगाएं और अपने जो नंबर्स हैं वो लिखते जाएं, जितने भी कंपोजिट नंबर्स ट्वेंटी से छोटे हैं। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है write five consecutive composite numbers below fifty, just below fifty, just below fifty. Fifty से बिल्कुल जो पीछे वाले पांच नंबर हैं लगातार और वो कंपोजिट हैं, वो आपने लिखने हैं। बिल्कुल फिफ्टी से पीछे वाले लगातार पांच कंपोजिट नंबर्स आपने लिखने हैं। पहले तो आप फिफ्टी से पीछे वाले पांच नंबर लिखें यहाँ पे रफ वर्क में, forty nine, forty eight, forty seven, forty six, forty five, ये हमने पांच नंबर्स लिख लिए। अब हमने इनमें से कंपोजिट नंबर्स उठाने हैं। फोर्टी नाइन कंपोजिट नंबर है, वन पे भी डिवाइड होता है, फोर्टी नाइन पे भी और सेवन पे भी। फोर्टी एट भी कंपोजिट नंबर है, ये तो एक इवन नंबर है और इवन नंबर तो ज़रूर कंपोजिट होता है। फोर्टी सेवन, फोर्टी सेवन एक प्राइम नंबर है, कंपोजिट नंबर नहीं है, ये सिर्फ वन पे और ख़ुद पे डिवाइड होता है, इसको हम छोड़ देंगे। नेक्स्ट हमारे पास फोर्टी सिक्स, ये भी कंपोजिट है, 45 भी कंपोजिट है, 5 पे भी डिवाइड होता है, 45 पे भी, 1 पे भी, 5 नाइन ज़ा तो 5 और 9 दो इसके वो भी फैक्टर्स, तो इसके कितने फैक्टर्स बन गए, 4, तो ये भी एक कंपोजिट नंबर है। अब ये हमारे पास हो गए 1 2 3 4 और हमने लिखने कितने थे, 5। फिर हम पीछे एक और नंबर भी चेक करेंगे, 44, तो ये भी कंपोजिट नंबर है। अब हम इन पांचों नंबर्स को हमने यहाँ लिख लिया अपने नीट में, 44, 45, 46, 48 एंड 49। ये हमारे सारे कंसेक्यूटिव कंपोजिट नंबर्स हैं जो बिल्कुल 50 से लगातार पीछे वाले छोटे नंबर, अ, कंपोजिट नंबर्स हैं, 50 से छोटे। ठीक हो गया स्टूडेंट्स। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है, write all prime numbers less than 15। 15 से छोटे जितने भी प्राइम नंबर्स हैं आप वो लिखें। हम रफ वर्क में 15 से छोटे, आपको पता है ना कि प्राइम नंबर्स हमें ऑड नंबर से ही मिल सकते हैं, हमने लिख लिया, लेकिन मैंने अभी आपको बताया कि 2 भी एक प्राइम नंबर है, 2 हमने लिखा, फिर हम आए 3, 5, 7, 9, 11, 13, ये हमने इसके बाद सारे जो है ना 2 के बाद ये सारे ऑड नंबर्स लिखे। अब ऑड नंबर्स में से आपने अपने प्राइम नंबर्स उठाने हैं। 3, 5, 7, 9 नहीं है प्राइम नंबर, 11 एंड 13, हमने यहाँ पे इसका आंसर इस तरह से लिख लिया। और ये हमारी आज exercise नंबर 3.1 कंप्लीट हो गई है। आप अब इसकी प्रैक्टिस करें।